Hello friends, welcome back to my channel and this is a pick a card reading. और आज का जो क्वेश्चन है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो कमेंट आ रहे हैं लोगों के इसी बात पे है, क्या हमारी यूनियन होगी, क्या यूनियन आ रही है, आजकल जहाँ देखो यही चल रहा है। और बहुत सारे जो कमेंट्स हैं, क्या मेरा पार्टनर मुझे मिल जाएगा, क्या हमारी कभी यूनियन होगी, यही क्वेश्चन जो है काफ़ी आप लोगों के दिलो दिमाग में है। बट मैं एक बात फिर से कहना चाहूँगी कि ये प्राइवेट रीडिंग नहीं है, ये जनरल रीडिंग है, ठीक है। चलिए मैं आपको ऑप्शन दे रही हूँ। फर्स्ट ऑप्शन है ये ट्रक जो कि प्रिंटेड है यहाँ पे, और सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे ये कार जो प्रिंटेड है। तो आप इन दोनों में से जिसकी तरफ भी ड्रॉन कर रहे हैं, this is pile number one, this is pile number two. तो आज की ऑप्शन मैंने यही रख ली है और कुछ एडवाइस कार्ड लिए हैं और हम चेकआउट करेंगे क्या आपकी, आपका पार्टनर कोई भी हो, चाहे वो ट्विन हो या ना हो, क्या उस इंसान के साथ आपकी यूनियन होगी, आप रीयूनियन करेंगे, रिकनसाइल करेंगे। तो वो हमने यहाँ पे लिए हैं कार्ड्स। तो this is pile number one, this is pile number two. चलिए अब हम चलते हैं पाइल नंबर वन की तरफ, जिन्होंने इसे इस प्रिंट को चूज किया है। Let's see, advice card हम लास्ट में देखते हैं, पहले हम कार्ड्स देख लेते हैं आप लोगों के लिए। तो यहाँ आया है emperor card, five of swords, ace of wands, knight of wands, eight of pentacles, five of cups and the magician card. Okay, तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि कार्ड्स काफ़ी ब्यूटीफुल आए हैं। जोन सी नेगेटिव एनर्जी आई है वो सिर्फ दो कार्ड्स की जो है करंट सिचुएशन आप लोगों की ये डिफाइन कर रही है। इनको मैं सेपरेट कर देती हूँ क्योंकि ये करंट एनर्जी आपकी शायद आपके रिलेशन में चल रही होगी या ये आपकी रिसेंट पास्ट भी हो सकती है, पिछले दो तीन महीनों की एनर्जी, राइट। तो ये आपकी जो है प्रेजेंट सिचुएशन है, मतलब आप डिसअपॉइंटेड फील कर रहे हैं और करंटली अभी आपको जो भी आपकी सिचुएशन आपके पार्टनर के साथ चल रही है ना, कोई फ्रूटफुल नहीं लग रही है, आपको नहीं लगता कि यहाँ पे कुछ बन सकता है या समथिंग। तो यहाँ ओके ओके सिचुएशन है, ना तो आपको कोई प्रॉफिट लग रहा है इस कनेक्शन में, ना आपको कोई लॉस लग रहा है इस कनेक्शन में, लेकिन एक डिसअपॉइंटमेंट की एनर्जी है, मिस करते हैं अपने पार्टनर को, या तो ये रिसेंट आपकी पास्ट की एनर्जी रही है या कुछ लोगों की अभी भी एनर्जी कंटिन्यू हो रही है। पर हम बात कर लेते हैं फ्यूचर की, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पे जो आपने बात पूछी थी कि आपकी इस इंसान के साथ रीयूनियन होगी, तो मुझे यहाँ काफ़ी चांसेस लग रहे हैं और इवन एक्शन भी लग रहा है और इवन लग रहा है कि आपकी जो यूनियन है वो काफ़ी फास्ट हो जाएगी, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी पैशनेट एनर्जी देखने को मिल रही है और जो अपने आप में एक एक्शन वाली एनर्जी भी मुझे देखने को मिल रही है, एक्शन टेकर। तो आपका जो पार्टनर है ना, वो अपनी वाइब्रेशन को रेज करके अपने ऊपर काम कर रहा है किसी ना किसी वे में, ठीक है। एम्परर की मैस्कुलिन की एनर्जी को जगा रहा है। इवन आप, आप अगर लड़के हैं और ये लड़की के लिए देख रहे हैं, वो लड़की जो है या जो भी आप जिसके लिए पूछ रहे हैं वो अपने अंदर की मैस्कुलिन एनर्जी को जगा रहा है, हाई वाइब्रेशन में आ रहा है। थोड़ी सी ईगो प्रॉब्लम हो सकती है, बट बहुत ज़्यादा पैशन है, अट्रैक्शन है आपके पार्टनर को आपके साथ। प्लस आप या आपका पार्टनर मैनिफेस्ट करने में लगे हुए हैं इस कनेक्शन को, because of that manifestation जो आपका पार्टनर है वो भागता हुआ आपकी तरफ आ रहा है, इतनी ज़्यादा पैशन, बर्निंग पैशन फील कर रहा है आपका पार्टनर। बहुत जल्द जो है इन फ्यूचर आपकी तरफ आएगा और यहाँ पे जो है आपके रीयूनियन के चांसेस लग रहे हैं, क्योंकि आपका पार्टनर न्यू बिगनिंग करना चाहता है आपके साथ। इस रिलेशन में एफर्ट पुट करेगा या फिर करंटली वो अपनी मनी को लिए भी फोकस्ड है, राइट। जो मनी एरिया है उसे सक्सेसफुली अचीव करने के बाद हो सकता है वो एक्शन ले आपकी तरफ। कुछ लोगों के लिए अभी वो मनी पे फोकस्ड है, मनी एरिया को जो है फटाफट से कंप्लीट करके आपकी तरफ भागता हुआ आएगा ये इंसान, या फिर ये इंसान इसी कनेक्शन में सिंपली एफर्ट्स जो है पुट करेगा। काफ़ी फास्ट अट्रैक्शन का लेवल तो यहाँ पूछो ना, पैशन बहुत है इस इंसान को, अट्रैक्शन बहुत है, लस्ट बहुत है, और ये आपके साथ जस्टिस करना चाहता है और मैनिफेस्टेशन भी आपका पार्टनर कर रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है। करंट सिचुएशन या रिसेंट पास्ट जो मर्जी हो, लेकिन मुझे लग रहा है कुछ लोगों के लिए ये एनर्जी ऑलरेडी आ चुकी होगी या कुछ लोगों के लिए ये एनर्जी आने वाली है और ये पासिंग आउट एनर्जी है, या तो ऑलरेडी पास आउट हो चुकी है या अभी भी कंटिन्यू है, लेकिन ये आपका आने वाली न्यू एनर्जी है। मतलब यहाँ मुझे यूनियन के चांसेस लग रहे हैं, एक्शन टेकिंग कार्ड्स आए हैं, काफ़ी फास्ट जाती हुई भी दिख रही है, आपका पार्टनर भी ग्रो अप होते हुए दिख रहा है, अपनी बेस्ट फॉर्म में बेस्ट वर्जन बनते हुए नजर आ रहा है। एफर्ट यहाँ पुट होंगे और मैनिफेस्टेशन की वजह से ही जो है ये कनेक्शन एक बार फिर से यूनियन में आ जाएगा। आप या आपका पार्टनर डेफिनेटली इस कनेक्शन को मैनिफेस्ट कर रहे हैं और इस मैनिफेस्टेशन की वजह से ही ये जो न्यू बिगनिंग है और आपका पार्टनर आपकी तरफ भागता हुआ आ रहा है। ठीक है, एडवाइस देख लेते हैं जल्दी से। तो हमारे पास सनत कुमार आया है, light activation, shine your light, your inner guidance is coming through loud and clear. तो यहाँ आप या आपका पार्टनर क्लियर कट जो है अपनी इंट्यूशन को सुन पा रहा है, उस डिवाइन लाइट के साथ कनेक्टेड है। लाइट एक्टिवेशन कई लोगों की हो चुकी है, कुंडलिनी जागृत हो चुकी है, मैनिफेस्टेशन बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से काम कर रही है इन इस पाइल वालों के लिए। ठीक है, ये मैनिफेस्टेशन का ही रिजल्ट आने वाला है आपकी तरफ। Commander Ashtar, sorry whatever the pronunciation, call to action, see action फिर से आ गया, तो काफी जल्दी एक्शन लेने वाला है आपका पार्टनर आपकी तरफ। Take charge, lead by example, walk your talk. तो यहाँ पे जो है walk your talk and take charge, तो आपको ही लीड करना है। आप भी मैनिफेस्ट, आप भी एक हो सकते हैं जिसने इस कनेक्शन को मैनिफेस्ट किया है, ठीक है, जिसकी वजह से जो है यहाँ पे आपको रिजल्ट आने वाले टाइम में दिखाई देंगे। तो ये छोटी सी रीडिंग थी, आपको कैसी लगी मुझे बताइएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब हम चलते हैं पाइल नंबर टू वालों की तरफ, जिन्होंने ये कार्ड चूज की थी। चलिए एडवाइस कार्ड हम लेते हैं लास्ट में।
चलिए, यहाँ सेवन ऑफ स्वोर्ड्स आया है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स आया है, टू ऑफ कप्स आया है, टेन ऑफ कप्स आया है, पेज ऑफ पेंटिकल आया है, हमारे पास व्हील ऑफ फॉर्च्यून आया है और यहाँ पे page of swords and seven of cups आया है। ओके, तो मुझे जो है ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे इतना फास्ट रिजल्ट अभी देखने को नहीं मिल रहा है। पाइल नंबर टू वालों के लिए यूनियन होने के चांसेस फ्यूचर में बन सकते हैं यहाँ पर, लेकिन बात यह है कि अगर आप कहते हैं कि एकदम से अभी यूनियन आ रहा है तो मुझे नहीं लग रहा, पर मेरे को यहाँ पे अभी जो है ऑब्स्टेकल बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं आपके कनेक्शन में। बट एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, नो डाउट यहाँ पे सोलफुल सा कनेक्शन है, ठीक है, ये सोलफुल कनेक्शन है, वन साइडेड लव बिल्कुल नहीं है। जिन लोगों ने पाइल नंबर टू चूज़ किया है ये बिल्कुल भी आपका जो है वन साइडेड लव नहीं है। अगर आप ये सोचते हैं कि आपका पार्टनर पता नहीं आपसे प्यार करता भी है या नहीं, तो ऐसी बात नहीं है। लेकिन हाँ, इस इंसान की जो तरी तौर तरीके थे पास्ट में, वो चीटर के जैसे थे, एक प्लेयर के जैसे थे, एक मैनिपुलेटर के जैसे थे। पास्ट में इस इंसान ने आपको हर्ट किया है, या तो झूठ बोला है, या तो भाग गया है, या तो रन कर गया है, या सेल्फ सैबोटाज कर गया है, या अपने इमोशंस नहीं बताता। कुछ तो ऐसी चीज़ इस इंसान ने पास्ट में की है। लेकिन आप ये देखिए, ये जो दो कार्ड है ये बहुत स्ट्रांगली फील हो रहे हैं मुझे। ये एक सोलफुल कनेक्शन है, ठीक है, लव दोनों साइड से है। आपका पार्टनर आपको एज ए इमोशनल सेटिस्फेक्शन दिखता है। मैं ये क्यों कह रही हूँ कि यहाँ पे अभी मुझे फास्ट यूनियन आती हुई नज़र नहीं आ रही, वो इसलिए कह रही हूँ क्योंकि यहाँ पे कोई मुझे एक्शन टेकर कार्ड नहीं दिख रहा। उल्टा मुझे जो है यहाँ पे ऑब्स्टेकल्स दिख रहे हैं। पास्ट में कुछ चीटिंग और लाइंस हुई हैं, अभी भी माइंड स्कैटर्ड है आपके पार्टनर का, अभी भी आपको दूर से सिर्फ स्टॉक करता है, और अगर आपके पास आएगा भी तो क्या लेके आएगा, एक छोटा सा मैसेज। ज़्यादा से ज़्यादा ये इंसान अभी आपको एक छोटा सा मैसेज सेंड कर सकता है, दैट्स इट. और कोई यहाँ पे मुझे खास एनर्जी अभी आते हुए नहीं नज़र आ रही। दूर से स्टॉक तो करता है आपको ये, लेकिन इसका माइंड स्कैटर्ड है। आपको जो ऑफर कर रहा है वो भी अप्रोप्रिएट नहीं है, और यहाँ ऑब्स्टेकल्स तो है, लेकिन इस कनेक्शन के लिए लड़ना चाहता है कहीं ना कहीं। ब्रेव है आपका पार्टनर, लेकिन पास्ट में तो ये रन आउट कर गया था, लेकिन यहाँ पे कोई चेंज आता हुआ नजर आ रहा है। पास्ट में जो इसकी ये तौर तरीके थे वो बदलते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आप उसकी अल्टीमेट विश कम ट्रू हैं। चलिए एडवाइस ले लेते हैं आपके लिए। Hope, love and acceptance. Love is yours, recognise your divine worth, choose loving thoughts. अगर आप अपनी सेल्फ वर्थ को पहचानेंगे, जो मेरे व्यूअर्स हैं, आप एक डिवाइन बीइंग हैं, rather than on a physical note अपने आप को जज मत कीजिए, मनी के लेवल पे अपने आप को जज मत कीजिए, अपनी जो सोल की प्योरिटी है उससे जज कीजिए। आप वो डिवाइन हैं, ठीक है, तो अपनी डिवाइन वर्थ को पहचानिए।
तभी जो लव है वो आपका होगा। Love is yours, right, if you recognise your divine worth. Next है हमारे पास Diana, focused intention, think about what you desire, set your sights high, expect the best possible outcome. मुझे ऐसे लग रहा है कुछ लोग काफ़ी नेगेटिव थिंकिंग रखते हैं इस कनेक्शन को लेकर। आपको अपनी जो इस कार्ड से मुझे ऐसा लग रहा है कि फोकस इंटेंशन डालने की ज़रूरत है, आपको पॉजिटिव इंटेंशन डालने की ज़रूरत है, यहाँ थोड़ी मैनिफेस्टेशन करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे फोकस इंटेंशन नहीं लग रही है कुछ लोगों की, तो आप जो है कई बार नेगेटिव भी सोचना शुरू कर देते हैं इस कनेक्शन के बारे में, तो वो ना करें। Flying free, I unfurl my wings and fly. आप खुद जो हैं अपने आप को आज़ाद कर दीजिए इस कनेक्शन से, उड़ने दीजिए अपने आप को, और फिर आप देखेंगे कि खुद ही जो अबंडेंस है आपकी लाइफ में आ जाएगी। टेंशन के साथ जो है अपने आप को भारी भरकम जो है आपके हार्ट पे जो फील हो रहा है उसे ना फील कराएं। ये मैसेज आया है, एडवाइस आई है, राइट। छोटी सी वीडियो सी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। Okay friends, bye bye.